नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। आज की इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं delhi university का Admission Process 2023 और बहुत ही छोटी सी छोटी डिटेल और बड़ी सी बड़ी डिटेल मैं आज इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूं। थोड़ा सा टाइम आप लोगों को इस वीडियो को देना पड़ेगा, लेकिन आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो मेक श्योर delhi university के Admission Process को अच्छे से समझे, क्योंकि ये पिछले साल ही नई तरीके से इंप्लीमेंट हुआ है। सेशन 2022 के अंदर cuet आ जाने से बहुत सारे नए चेंजेस delhi university के Admission Process में आए हैं। तो मेक श्योर कि अगर आप इस साल admission के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो एक एक पॉइंट को अच्छे से समझने की कोशिश करें। और हाँ, पहली बार में आपको सब कुछ सब कुछ समझ में नहीं आएगा, थोड़ा थोड़ा करके हम ग्रेजुअली इंक्रीज करेंगे अपनी स्पीड को। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अपकमिंग टाइम में मैं delhi university के एक एक कोर्स की प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूं। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये है delhi university की ऑफिशियल वेबसाइट, जिसपे बहुत सारी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हुई थी और यहीं से आप लोगों का Admission Process जो है स्टार्ट होता है। अब अगर कोई स्टूडेंट टारगेट कर रहा है delhi university के अंदर admission लेने के लिए, तो उसे डायरेक्टली delhi university की वेबसाइट पे नहीं जाना, उसे सबसे पहले C U E T dot Samarth dot A C dot in website पे जाना है। यहाँ से आप लोगों का Admission Process इस साल चेंज हुआ है। देखिए होता क्या है कि जब आप लोग admission के लिए du में अप्लाई करेंगे, चाहे आप बीए कोर्स में अप्लाई करना चाह रहे हैं, B.Com प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हैं, आप बीएमएस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप लोगों को एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया delhi university का फुलफिल करना है। हर एक कोर्स की होती है, हर साल हुआ करती थी। तो यहाँ पे क्या एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया delhi university ने रखा है, C U T dot Samarth dot A C dot in website पर आप जाओगे, यहाँ पे आपको नीचे आना है, delhi university पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जिस भी कोर्स में आप अप्लाई कर रहे हो उसका एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर दिया है। यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जिसके थ्रू आप delhi university में admission लेने वाले हैं। तो बैचलर ऑफ जर्नलिज्म किसी को करना है तो उसको ये चीज़ फॉलो करनी पड़ेगी, किसी को बीएमएस करना है तो ये चीज़ फॉलो करनी पड़ेगी। अब ये चीज़ है क्या, मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। delhi university ने बोला कि आपके अगर 43% भी है क्लास ट्वेल्थ के अंदर, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपके 45% हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पहले क्या होता था, जो टॉपर्स हैं उन्हीं को सिर्फ यहाँ पर delhi university में admission लेने का सपना देखने को मिलता था, देखने की हिम्मत भी उन्हीं की रहती थी। लेकिन जो बच्चा परसेंटेज लेके आ रहा है 45%, 46%, वो तो पहले गिव अप कर देता था। तो यहाँ पे आप लोगों को समझना है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम जो कंडक्ट हो रहा है उसके स्कोर के बेसिस पे ही आप लोगों के admission होने वाले हैं। तो उन्होंने बोला है कि हम आपसे सब्जेक्ट मांग रहे हैं, हम आपसे मार्क्स नहीं मांग रहे क्लास ट्वेल्थ के।
हम आपसे सब्जेक्ट का एग्जाम लेंगे हम आपसे, और अगर आप उसको क्वालिफाई करते हो, अच्छा स्कोर लेके आते हो, आप लोगों को डेफिनेटली हमारे कॉलेजेस में admission मिल जाएगा। मोर देन 70 यार कॉलेजेस हैं यहाँ पे एफिलेटेड, तो इनके अंदर admission लेना है तो आप लोगों को एग्जाम देना है। जितना अच्छा स्कोर होगा उतने अच्छे कॉलेज में ही आपको delhi university के जाने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे उन्होंने जो डिमांड रखी है, एक एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे, फिर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे बीएमएस के लिए उन्होंने बोला कि एक स्टूडेंट को अगर बीएमएस कोर्स में admission लेना है तो यहाँ पे उसको सेक्शन 1 कोई भी एक चीज़ देनी है, उसमें से एक मैथमेटिक्स और एक सेक्शन 3। अब cuet को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं एग्जाम को। जो cuet का जो एग्जाम होता है वो तीन पार्ट में डिवाइड करा जाता है। पहला होता है लैंग्वेज, दूसरा होता है डोमेन। मैंने cuet को लेके प्रॉपर एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने एक एक सेक्शन को अच्छे से समझाया है, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप उसको अच्छे से समझें, तभी आप ये सारी चीज़ें समझ पाएंगे। आप cuet का समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे हम delhi university की Admission Process की बात कर रहे हैं, ना कि cuet की एक्सप्लेनेशन मैं आप यहाँ पे आपको देने आया हूँ। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप लोगों को cuet के बारे में भी पूरी जानकारी होना ज़रूरी है। एंड I hope आप लोगों को cuet के बारे में अच्छे से पता होगा, तभी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। अगर नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, cuet की जाके प्रॉपर वेबसाइट जो है वीडियो मैंने बनाई है, उसको जाके फॉलो करो आप। उसमें एक होता है लैंग्वेज, एक होता है डोमेन। डोमेन क्या है बेसिकली जो आप लोगों के क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट है उसी के 27 सब्जेक्ट्स की जो है लिस्ट एनटीए ने आपको दी है, उसमें से आपने जो भी अपनी क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा आपको उसमें से सिलेक्ट करना है। du में admission लेने के लिए किसी भी कोर्स में आपको उसके सब्जेक्ट्स का तो एग्जाम देना ही है, लेकिन जो सब्जेक्ट आप सिलेक्ट कर रहे हो, जो भी सब्जेक्ट आप सिलेक्ट कर रहे हो delhi university में admission लेने के लिए, आप लोगों के पास वो क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होना ज़रूरी है, कंपलसरी है। अगर आपके पास वो क्लास ट्वेल्थ में सब्जेक्ट नहीं था और आपने उसके डोमेन का सिलेक्शन करके एग्जाम दे दिया है तो आपको उस कोर्स में admission नहीं मिल सकता, एंट्री नहीं मिल सकती। मैं क्यों समझा रहा हूँ ये चीज़, क्योंकि जस्ट अभी हमने क्या देखा कि एक कोर्स है बीएमएस का जिसमें उन्होंने बोला है कि एक सेक्शन वन में से आपको लेना है लैंग्वेज। लैंग्वेज आप हिंदी ले सकते हैं, इंग्लिश ले सकते हैं। मैथमेटिक्स का सिलेक्शन करना है आपको। अब यहाँ पे जो सेक्शन 2 में है आपसे देखो यहाँ पे मेंशन करा गया है मैथमेटिक्स, तो मैथमेटिक्स किसमें आता है, सेक्शन 2 में, डोमेन में आता है। अगर ये आपके पास क्लास ट्वेल्थ में था तो ही आपको ये देना है। अगर आपने दे दिया है और आपके पास क्लास ट्वेल्थ में नहीं था, आपका admission यहाँ पे नहीं हो सकता। सेम विद एनी कोर्स, आप किसी भी डोमेन का सिलेक्शन कर रहे हैं, आपके पास वो क्लास ट्वेल्थ में होना जरूरी है। अभी मैं arts वालों के लिए भी आऊंगा, अभी commerce वालों के लिए भी मैं एक्सप्लेनेशन दूंगा इस चीज को लेके। फाइन, तो इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करना होता है। That means कि अगर आपको बीएमएस में admission लेना है तो आपके पास मैथमेटिक्स होना जरूरी है। अब एक स्टूडेंट का मेरे पास कॉल आया था थोड़े दिन पहले, उसको बीए प्रोग्राम करना है या बीए ऑनर्स करना था।
उसने बोला कि सर मैंने अभी एक कोचिंग सेंटर में कॉल करा दिल्ली के अंदर और क्या कहते हैं, मेरे से बोला गया है कि आप लोगों को, आपको अगर बीए प्रोग्राम में admission लेना है तो आपको arts के सब्जेक्ट्स पढ़ने होंगे। ऐसा नहीं है, ये फॉल्स इन्फॉर्मेशन है। बहुत लोगों के साथ पिछले साल भी ऐसा हुआ और उनको गलत इन्फॉर्मेशन दी गई, उनका साल बर्बाद हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि du ने साफ साफ अपनी वेबसाइट पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में मेंशन करा था, student must have studied that subject in its in his और हर क्लास ट्वेल्थ। तो अगर आपको, आप बैकग्राउंड है आपका commerce का, आप कैसे स्विच करेंगे? देखिए, आप commerce बैकग्राउंड के हैं, आप पढ़ रहे हैं बीएसटी, आप इको पढ़ रहे हैं, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तीसरा सब्जेक्ट है आपका कोई भी, अगर मैं बोलूँ जैसे कि बीएसटी इको एक अकाउंटेंसी आपका सब्जेक्ट है। ध्यान से समझना इस चीज़ को। delhi university ने बोला है अगर आपको बीए प्रोग्राम करना है हमारे यहाँ से, बी बीए का कोई भी कोर्स करना है, किसी स्टूडेंट को बीए ऑनर्स करना है, तो यहाँ पे क्या बोला गया है ध्यान से समझिए, उनकी बात क्या रिक्वायरमेंट आ रही है। BA English honours, BA Hindi honours, कोई भी बीए प्रोग्राम में जब आप admission लेने के लिए जा रहे हैं तो यहाँ पे उन्होंने बोला है English from list A, any two subject from B one, any one subject from either list B one और लिस्ट बी टू। अब ये बी वन और बी टू का कॉन्सेप्ट कहाँ आया, क्या है ये बी वन और बी टू, ध्यान से समझेंगे हम इस चीज को और आपको सारा फंडा आपका क्लियर हो जाएगा। आपको जाना है delhi university की ऑफिशियल वेबसाइट पे, admission 2022 वाले पेज पे ही जाना, यूजी admission पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे मिलेगा आप लोगों को एलिजिबिलिटी एंड सीट मैट्रिक्स, जहाँ पे delhi university ने एक चीज़ क्या मेंशन करी है, आप लोगों को दी गई है list A, list A one A और वन बी की सारी लैंग्वेजेस उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दी। दूसरा उन्होंने लिस्ट बी दी और बी को जो है उन्होंने बी वन और बी टू में डिवाइड करा है। बी वन ये रहा और ये है बी टू। अब बी वन में क्या है, जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट के मेन सब्जेक्ट हुआ करते हैं, accountancy, anthropology, biology, business studies, chemistry, computer science, economics, environmental studies, geography, geology, history, home science, legal studies, ये सारे सब्जेक्ट 18 सब्जेक्ट जो है बी वन में डाले गए। और बी टू में जो है एक्स्ट्रा और वोकेशनल जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो डाले गए हैं, agriculture, engineering, graphics, entrepreneurship, knowledge tradition, है ना, ये सारी चीज़ें दे दी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ये वाले सब्जेक्ट्स भी होते हैं, फिजिकल एजुकेशन भी होता है बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास। तो delhi university के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को एक बार प्लीज़ आप अच्छे से समझिए, आपका डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। क्योंकि delhi university की एक कंडीशन आपके लिए फुलफिल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वो कंडीशन आप अपने जहन में डाल लो, क्या है, क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट ही आपको सिलेक्ट करने हैं। किसमें से? B1 और B2 में से। सिर्फ और सिर्फ आपको क्लास ट्वेल्थ में जो आपने पढ़ा है वही सिलेक्ट करना है, उसके अलावा कुछ भी सिलेक्ट करना मत, नहीं तो आप हो जाओगे आउट। अब मैंने क्या बोला, एक commerce का स्टूडेंट है, उसके पास बीएसटी है, इको और अकाउंटेंसी है। चलो कह देते हैं कि उसके पास एक फिजिकल एजुकेशन भी होगा, ठीक है। चलो ये येलो कलर नहीं दिख रहा होगा आपको, आ, हम ले लेते हैं। उसके पास चलो एक फिजिकल एजुकेशन का भी सब्जेक्ट है, एक एग्जाम्पल के तौर पे समझ लेते हैं। अब यहाँ पे उससे बोला गया है, delhi university ने क्या बोला, अगर आपको बीए प्रोग्राम करना है तो आपको एक लैंग्वेज देनी है, कोई सी भी लैंग्वेज आप दे सकते हो, जो भी आपने यहाँ पे सिलेक्ट करनी है आप दे सकते हो। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपके पास क्लास ट्वेल्थ के अंदर वो पढ़ी हुई होनी चाहिए। Language test is your different thing. जो डोमेन है वो आपका क्लास ट्वेल्थ में होना चाहिए। तो आप यहाँ से आप इंग्लिश ले सकते हो और हिंदी ले सकते हो, आपकी चॉइस है। दूसरा, अगर आपसे लैंग्वेज स्पेसिफिकली मांगी गई है तो वो लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। जैसे कि बीए ऑनर्स इन इंग्लिश है तो यहाँ पे आपको इंग्लिश सेलेक्ट करनी पड़ेगी, यहाँ पे मेंशन है। यहाँ पे बीए ऑनर्स हिंदी करना है तो आपको यहाँ पे हिंदी का सिलेक्ट करना है लैंग्वेज को। अगर आपको बीए ऑनर्स इन पंजाबी करना है तो यहाँ पे आपको पंजाबी भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जा रहा है, या फिर any one of language, one of any one language, यानी कि पंजाबी लिस्ट फ्रॉम ए, एक कॉम्बिनेशन तो आप ये ले सकते हो, पंजाबी आपने ले लिया, साथ में दो सब्जेक्ट ले लिए बी वन से और बी टू से। दूसरा कॉम्बिनेशन उन्होंने दिया कि कोई भी एक लैंग्वेज ले सकते हो। तो लैंग्वेजेस भी मैटर करती है। अगर आपके कोर्स में लिखा है any language from section one, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है any one from section one, that means कि आप कोई भी लैंग्वेज अपनी सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब वापस आ जाते हैं अपने मुद्दे पे जो आप लोगों को समझना था कि अगर आप एक commerce के स्टूडेंट हैं तो आप arts के कोर्स में कैसे admission लेंगे। अब बीए ऑनर्स, कोई भी एक ऑनर्स मांग लेते हैं, du ने बोला कि आपको एक लैंग्वेज देनी है, दो सब्जेक्ट बी वन में से सिलेक्ट करने हैं। तो बी वन में जो दो सब्जेक्ट है वो आपको क्लास ट्वेल्थ में पढ़े होने हुए चाहिए। तो बी वन का एक सब्जेक्ट तो आपका हो गया बिजनेस स्टडीज, जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है, मैंने अभी आपको दिखाया। अगर उस स्टूडेंट के पास बिजनेस स्टडीज है तो उसने ले लिया एक बी एस टी, दूसरा उसने ले लिया इकोनॉमिक्स, और तीसरा सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट तो उसको बोले गए हैं बी वन की लिस्ट में से सिलेक्ट करने हैं, तो उसने अपनी कंडीशन फुलफिल कर दी इन दोनों से। तीसरा उसको बोला गया है कि आप बी वन और बी टू में से ले सकते हैं एक सब्जेक्ट, और वो तभी लेंगे कि आपका जो सब्जेक्ट है वो बी टू में भी लाई करना चाहिए। दैट मीन्स कि अगर आपके पास फिजिकल एजुकेशन आप सेलेक्ट करना चाह रहे हो बी टू की लिस्ट में से, तो ये आपकी क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट में होना चाहिए। अगर आपके पास बी टू का कोई भी सब्जेक्ट नहीं है तो आपको बी वन पे ही आ जाना है और बी वन का कोई भी सब्जेक्ट अपना उठा लेना जो आपके पास क्लास ट्वेल्थ में रहा होगा। जैसे कि अगर आपके पास मैथमेटिक्स है तो आप मैथमेटिक्स सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप, आपके पास क्या कहते हैं फिजिकल एजुकेशन था तो आप बी टू की लिस्ट में से अपना फिजिकल एजुकेशन भी ले सकते हैं, क्योंकि बीए ऑनर्स के लिए उन्होंने क्या बोला आपसे, दो सब्जेक्ट बी वन से और एक आपको बी वन या फिर बी टू में से लेना है, लेकिन होना चाहिए क्लास ट्वेल्थ का। तो यहाँ पे क्या आपकी मेरिट कैसे बन रही है, ध्यान से देखिए मेरिट कैसे बन रही है। आपने एक लैंग्वेज का टेस्ट दिया है प्लस तीन डोमेन आपने दिए हैं।
इसमें जो बेस्ट स्कोर होगा वो आपका कंसिडर कर लिया जाएगा। अगर आप दे रहे हैं तीन डोमेन, आपने तीन सब्जेक्ट्स का एग्जाम दे दिया मान लेते हैं, तो आपके हो गए रिक्वायरमेंट तो तीन सब्जेक्ट की थी और आपने यहाँ पे तीन बी वन वाले सब्जेक्ट ले लिए थे और एक बी टू का ले लिया था, तो जो भी बेस्ट कॉम्बिनेशन होगा उसका बेस्ट स्कोर आपका ले लिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको बस यही सब चीज़ें समझनी है कि उन्होंने सब्जेक्ट्स मांगे हैं, और जब delhi university ने बोला है कि भाई हमको बीए प्रोग्राम में admission के लिए कोई सब्जेक्ट चाहिए, तो वो लिस्ट बी वन में से कोई भी हो सकता है, बी टू में से होना चाहिए, लेकिन वो आपका क्लास ट्वेल्थ का होना चाहिए। तो यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा मेंशन नहीं है कि किसी स्टूडेंट को अगर बीए हिस्ट्री में admission लेना है तो उसको यहाँ पे बी वन के अंदर से हिस्ट्री का जो है सिलेक्शन करना पड़ेगा, ऐसा नहीं मेंशन है वहाँ पे, बस बी वन और बी टू मेंशन है भाई, सब्जेक्ट मेंशन है, और वो सब्जेक्ट आपके पास क्लास ट्वेल्थ में ऑलरेडी है, तो उसी की वेटेज आपने आगे दे देनी है। देखिए आगे मैं आप लोगों को और अच्छे से दिखाता हूँ। किसी स्टूडेंट को अगर बीकॉम में admission लेना है, अब नीचे की तरफ चलते हैं, बीकॉम ऑनर्स और बीकॉम देखिए यहाँ पे बीकॉम प्रोग्राम में क्या बोला है कि कोई स्टूडेंट है उसको एक लैंग्वेज देनी है, पहला कॉम्बिनेशन, दो कॉम्बिनेशन से admission हो रहे हैं बीकॉम प्रोग्राम के अंदर। पहला कॉम्बिनेशन क्या कहता है, देखिए पहला कॉम्बिनेशन आपसे कह रहा है कि आप लोगों को जो एग्जाम देना है उसमें एक लैंग्वेज का सिलेक्शन करना है, दूसरा दो सब्जेक्ट बी वन से और एनी वन सब्जेक्ट, वही सेम बीए प्रोग्राम वाली जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो मैंने अभी आपको ऊपर एक्सप्लेन करी थी बीए प्रोग्राम वाली, ठीक है। अगर आप ह्यूमैनिटीज़ के हो स्टूडेंट तो भी आप बी बीकॉम में अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आप उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, आपने दो सब्जेक्ट अपने बी वन से ले लिए थे और एक सब्जेक्ट आपने बी टू से ले लिया, नहीं भी लिया तो बी वन वाला ले लिया होगा आपने, है ना। तो ये तीन सब्जेक्ट की तो रिक्वायरमेंट है आपसे, तो आपने वो फुलफिल कर दी तो हम बीकॉम कर सकते हैं। दूसरी कंडीशन आपसे क्या बोलेगा, ये सेम विद science, science के लिए भी यही है भाई, science के लिए भी यहाँ पे कोई science मेंशन नहीं है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे दूसरा कॉम्बिनेशन आपसे क्या बोला जा रहा है, आपको एक लैंग्वेज, एक सब्जेक्ट आप बी वन या फिर बी टू में से सेलेक्ट कर लो, और तीसरा आप एक जनरल टेस्ट दे दो तो भी आप बीकॉम प्रोग्राम हमारा कर सकते हो, ठीक है। उन्होंने क्या बोला, एक लैंग्वेज दे दो प्लस बी वन और बी टू की लिस्ट में से एक सेलेक्ट कर लो सब्जेक्ट प्लस एक जीटी दे दो, तो भी आप हमारा बीकॉम प्रोग्राम कर सकते हो। अब मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक बीएमएस की एलिजिबिलिटी बताई थी, English plus mathematics plus GT.
क्या ये कंडीशन भी इसको फुलफिल कर रही है? जी हाँ, बिल्कुल कर रही है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के बाद बीएमएस में टारगेट कर रहे हो तो इजीली आप बीकॉम को भी टारगेट कर सकते हो with this same eligibility criteria, क्योंकि आप उसकी कंडीशन को भी फुलफिल कर रहे हैं। अब यहाँ पे बीकॉम ऑनर्स के लिए क्या बोला है, एक लैंग्वेज आपको लेनी है लिस्ट ए में से, दूसरा मैथमेटिक्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं, तीसरा any two subject from at least one should be from B one. ये कंडीशन क्या कहती है, मेरे ख्याल से आपको ये सारे एग्जाम्पल सब समझ में आ रहे होंगे जो भी हम अभी ले रहे हैं। बीकॉम ऑनर्स का एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। एक आपने लैंग्वेज ली, प्लस आपने क्या मांगा आपसे इन्होंने, दूसरा इन्होंने मांगा आपसे मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट, प्लस दो सब्जेक्ट मांगे हैं जिसमें से एक सब्जेक्ट बी वन का होना चाहिए और दूसरा सब्जेक्ट बी वन बी टू में से हो सकता है। ये देखो, any two subject out of which at least one should be from B one. दो सब्जेक्ट मांगे हैं, एक तो बी वन का लेना ही लेना है और दूसरा बी वन और बी टू में से एक हो सकता है। वो कहाँ पे मिलेगा आपको, यहाँ से मिलेगा। एक एग्जाम्पल भी मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। अगर आपके पास क्लास ट्वेल्थ के अंदर बिजनेस स्टडीज है, आपने मैथमेटिक्स सेलेक्ट करा, दूसरा सब्जेक्ट आप फिजिकल एजुकेशन भी ले सकते हो क्योंकि वो बी टू और बी वन में से एक होना चाहिए। फाइन, आई गेस ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी अच्छे से। Any two subject out of one which should be, जैसे कि आपने एक लिया था मैथमेटिक्स तो उन्होंने आपसे मांगा ही मांगा है, एक तो ये हो गया, दो ये हो गए, तो एक हो गया मैथमेटिक्स आपका, दूसरा आपने बीएसटी लिया, तीसरा आप बी वन की बी टू की लिस्ट में से ले सकते हो अगर आपके पास ये फिजिकल एजुकेशन था तब की बात हो रही है, अगर नहीं था तो आप यहीं से अपना एक अकाउंटेंसी उठा लेना। इससे क्या होगा कि कोई arts का स्टूडेंट बीकॉम ऑनर्स के अंदर admission के लिए नहीं एलिजिबल हो सकता। पहले बीकॉम ऑनर्स के लिए मैथमेटिक्स कंपलसरी हुआ करता था, इस साल ऐसा नहीं है। आप अकाउंटेंसी के बेसिस पे भी admission ले सकते हैं। आप एक अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, एक अकाउंटेंसी का सब्जेक्ट, और सेम कंडीशन वही बी वन बी टू में से एक एक सब्जेक्ट आप अपना उठा सकते हो। ये कंडीशन यहाँ पे आपकी फुलफिल हो जाएगी। तो ये है बीकॉम ऑनर्स की कहानी। इस तरीके से delhi university का Admission Process चलता है। आप लोगों को बस इस बात का ध्यान रखना है, किसी भी कोर्स में आप admission ले रहे हो क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपके पास वो सब्जेक्ट होना ज़रूरी है जिसका आप डोमेन दे रहे हो। बस इतनी सी बात है, आप लोगों को पूरा Admission Process समझ में आ जाएगा। आई होप ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी। ये हमने पहला अपना कवर कर लिया है Admission Process, जिसमें हम अपने सब्जेक्ट्स का सिलेक्शन देख रहे थे।
सब सब्जेक्ट सिलेक्शन Process हमने अपना कंप्लीट कर लिया है भाई, ठीक है। अब मैं आप लोगों को एक science का भी समझा देता हूँ। अगर एक science का स्टूडेंट है वो बीए प्रोग्राम में कैसा admission लेगा, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि science का स्टूडेंट भी अभी शायद इस वीडियो को देख रहा होगा। अगर आप science के स्टूडेंट हैं, commerce के स्टूडेंट हैं, please do like this video, ये आप लोगों के लिए ही है। अगर आपने इतनी वीडियो देख ली है that means कि आपको सच में वैल्यू मिली होगी इस वीडियो से। और मेरा पर्पस बस यही है कि आप लोगों को इससे एक वैल्यू मिले, आप लोग समझें। आप बहुत ही क्रूशियल स्टेज पे हो और बहुत कम टाइम के अंदर आप लोगों का admission भाई निपटने वाला है, तो क्यों ना अभी से इसके लिए आप जागरूक हो जाएं। आप अगर दिल्ली में रहते हैं, आप हमारे सेंटर पे आ सकते हैं, छतरपुर के अंदर लोकेटेड है। आप इसकी CUET की प्रिपरेशन के लिए हमारा इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं। और सेम काउंसलिंग जो मैं भी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये रेगुलर बेसिस पे हम अपने स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन करते रहते हैं, तो आपके माइंड में कोई भी डाउट तो रह ही नहीं सकता एट एनी कॉस्ट। तो अगर आप दिल्ली में रहते हैं प्लीज़ मेक श्योर कि आप एक बार ज़रूर आके visit करें, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट, आप आके हमसे काउंसलिंग ले सकते हैं। बीएससी ऑनर्स इलेक्ट्रॉनिक्स किसी को करना है, एक बीएससी समझ लेते हैं, तो यहाँ पे उन्होंने क्या बोला आपसे, फिजिक्स फिजिक्स मैथ्स केमिस्ट्री दे सकते हो आप एक कॉम्बिनेशन, या फिर आप physics mathematics computer science information practice, और दूसरा आप लोगों का 30% आप लोगों की लैंग्वेज लिस्ट ए में से होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल हो। अगर आपने इंग्लिश का टेस्ट दिया तो आपके उसके अंदर 30% मार्क्स आना जरूरी, नहीं तो आप आउट हो जाओगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन करी गई है। अब यहाँ पे देखिए, कोई स्टूडेंट है, अगर उसको बीए प्रोग्राम करना है, वो science का स्टूडेंट है, तो बीए प्रोग्राम के लिए क्या मांगा गया है, एक लैंग्वेज और दो डोमेन मांगे बी वन से। तो बी वन के कौन से डोमेन लेगा science वाला स्टूडेंट, एक लेगा केमिस्ट्री का और एक लेगा फिजिक्स का। तीसरा उससे बोला गया बी वन और बी टू में से कोई एक सब्जेक्ट देना है, तो वो अपना बायो दे सकता है यहाँ से भाई, है ना, बायोलॉजी, क्योंकि science के स्टूडेंट के पास जनरली फिजिकल एजुकेशन नहीं होती, तो अपना बायोलॉजी या फिर अपना मैथमेटिक्स ले सकता है वो यहाँ से, तो अपना एलिजिबल हो गया बीए प्रोग्राम करने के लिए। तो ये है आप लोगों का delhi university का admission process. सो delhi university के Entrance Exam Preparation के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं higher education entrance exam preparation. आप डाउनलोड कर लीजिए Higher Education की लाइव Application, जिसके अंदर आप लोगों को CUET के साथ साथ में बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम्स को हम कवर करा रहे हैं इन अ सिंगल कोर्स। आपको अलग से किसी भी चीज़ के लिए पे करने की जरूरत नहीं है। एक ही एंट्रेंस एग्जाम प्रिपरेशन कोर्स से आप बहुत जगह अपना एलिजिबल हो जाएंगे अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा आप हमारा मिशन admission बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि फर्स्ट ऑफ, कह सकते हैं कि फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो please come for a counselling, हम आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देंगे CUET के रिगार्डिंग, IPU CET के रिगार्डिंग, किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए अगर आप अप्लाई करने जा रहे हो तो डेफिनेटली हम आपको हेल्प करेंगे आपके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचने में। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरीके के एजुकेशनल कंटेंट के साथ। Thank you so much.